हेलो फ्रेंट्स वेलकम तुमें चैनल मैं हूं डॉक्टर नम्रिता फ्रेंट्स आज किस वीडियो में आप सब इसी बहुत ही इंपोर्टेंट हो में पैथिक मेडिसिन एडॉनिस वर्नेलिस के बारें बात करूगी जिसका प्रयोग हार्ट डिजीज में किया जाता है एडॉन समद्धित बीमारियां हैं जैसे कि आपको काड़ाइटिस की परेशानी है या पर आपकी मिट्रल वॉल में स्टिनोसिस हो गई है बॉलर इंसफिशन्सी है रिगर्गिटेशन की प्रॉब्लम है या अपकी हिर्दय की मसल्स बहुत साथा कम जोर हो गई है उसमें सूजन हो है उसमें पानी भर गया है आपको एंजाइना की परेशानी है आपका ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ रहता है आपकी पल से रहती है आज किस वीडियो में मैं आप सभी से एड़निस पर नलिस हो में पैथिक मेडिसिन की बारें बात करूंग इसका प्रयों आपको कैसे करना है कि इन लक्षरों पे आप इस दवा का प्रयोग कर सकते हैं इसको कितनी पोटेंसी में हम लें कि जिससे कि हमारे लिए बहुत ही अच्छा रिजल्ट दे करके जाएगे और इसको कितने दिनों तक लेना है और इस दवा का क्या कोई साइट इफेक्ट है हार्ट पेशन्ट क अलावा क्या नॉर्मल लोग इस दवा का सेवन कर सकते हैं तो यह वीडियो बहुते ज्यादा इंफोर्मेटिव है और इंट्रस्टिंग भी है तो वीडियो को पूरा एंड तक चरूर देखें तो चली वीडियो को शुरू कर लेते हैं तो सबसे पहले बात कर लेते हैं अडॉनिस फर्नलिस मेडिसिन के बार में तो अडॉनिस फर्नलिस प्लांट मेडिसिन होती है पेड से इसको बनाया जाता है और इसकी जो प्लार होते हैं वो यलो करके फ्लावरिंग प्लांट होता है जो कि आफरिका में और एशिया की कंट प्लांट होता है जंगली पौधा होता है जिसके फूलों से टहनियों से पत्तियों से दवा को बनाया जाता है और इसके बहुत ही अच्छे अमेजिक रिजल्ट देखने को मिलते हैं तो सबसे पहले इसके इस प्यार आफ एक्शन के बारें बात कर लेते हैं इस दवा का इसके साथे साथ अगर आपकी आर्ट्री में ब्लॉकेज हो गया है आपकी एरोटा में ब्लॉकेज हो गया है इसके साथे साथ अगर आपको आपकी हार्ट की मसल्स कमजोर हो गई है आपकी हार्ट की पंपिंग एक्शन है वो अच्छे से नहीं है अच्छे से हो रहा है आप इसको कैसे प्रयों कर सकते हैं तो सबसे पहले जितनी भी कॉंप्लिकेटेट हार्ट डिजीज होती जैसे कि मायो काड़ाइटी जिसमें हमारी हिर्दे की जो मसल्स होती है जो लेयर होती है उसमें इंफेक्शन हो जाता है अगर आपको वालुरिलिल इंससी की प्रॉब्लम है आपकी वाल्स ठीक से काम नहीं करते हैं आपकी मिट्रेज वाल्स में सट्रिकवनी हो गई है इसकी वजह से जो भी परिशानी हो नहीं दॉदेदं़िक Dis een है और उसकी हो जैसे अगर आपको हार्ट में स्वैलिंग हो गई है आपकी हार्ट में हाइपर ट्रॉफी हो गई है उसमें फैटी पॉजिशन हो रहा है तो उसके लिए इस दवा का प्रियोग किया जाता है इसे साथ अगर आपको कार्डिक हाइपर ट्रॉफी हो गई है आपक हाम में हार्ट में पानी भर गया है, हार्ट की जो लेडेये हुए, उसमें लिप्जीशन हो गया है, पैटी डिपॉजीशन हो गया है... तो ऐसी कर्डिशों में परिक्षानी हो रही है, जब को परेशानी हरी है, मिट्रल वॉल इस्ट्रीमोंसी है है, या जैसे कि अगर आपको हार्ट की बज़े से अगर आपको सास लेने में बहुत जादा परिशानी होती है, आपको सास ठीक से नहीं आती, आपकी चेस्ट में पेन होता है, तो ऐसे कंडिशन में आप इस मेडिसिन का प्रयोग कर सकते हैं, इसके साथ अगर आपको पैल्पिटेशन की परिशानी है, आपको बहुत जादा घबरहाट होती है, आपकी पल्स इर्रगलर रहती है, तो ऐसी कंडिशन में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, इसके साथे साथ अगर आपको बहुत ज़ादा एंजाइटी रहती है, घबरहाट रहती है, चलते वक्त आपको बहुत ज़ादा सांस पूलती है, और आपका जो हार्ट है वो अच्छे से ठीक से फंक्शन नहीं करता है, तो ऐसे में इस दवा का प्रियोग कर सकते हैं, आपको बहुत अच्छे से रिजर्ट देखने को मेलेंगे, इसके साथे साथ अगर आपको नींद ठीक से नहीं आती है, बहुत ज़ादा घवराट बेचे नहीं होती है, तो ऐसे में आप इस दवा का प्रियोग कर सकते हैं, काडिक बर्न आलिस जो होती है, इसका एक्शन हमारी हार होता है, अगर आपका हार्ट बहुत ज़ादा कमजोर है, और आप चाहते हैं, अपरी हार्ट को टोन अफ करना चाहा रहे हैं, आप मजबूत पनाना चाहा रहे हैं, तो ऐसे में का प्रियोग करते हैं, तो यह हमारी हार्ट की मसल्स को बहुत साथा मजबूती प्रदान करती तो अगर आप चाहा रहे हैं कि अगर इस दवा का प्रयोग कर सकते हैं अपने अलोपैथिक मेडिसिन के साथ में और यह देखा गया है कि इस दवा का लगातार प्रयोग करने से बहुत सारी हार्ट की जो कॉंप्लिकेटर बिमारियां होती है जो इंक्योरिबल होती है उस तक उस उनक्योरिबल बिमारियां को भी यह दवा ठीक करने की चंपता रखती है बहुत सारे केसे अपरी तरीके से हंड़ेट परसंट ठीक किये गए हैं तो ऐसे में अगर आपको हार्ट में ब्लॉकेज हो गया है आपको अगर काडेक अरेस्ट हुआ है हाट अगर आपको कभी हिस्ट्री रही है आपको चेस्ट पेंड की समस्चा रहे चुकी है तो ऐसे में आप इस दवा का प्रयोग कर सकते हैं इस दवा का प्रयोग करने से हमारी हार्ट की जो मसल्स होती है वो बहुत जादा मजबूत हो जाती है यह हमारी हार्ट मसल्स को टोन अप करता है साती कि आप इसको मदर टिंचर फॉर्म में लें अगर आपको अगर आपको मदर टिंचर नहीं मिलता है तो आप 6 CH में या 30 CH में भी प्रयोग कर सकते हैं ये दवा जितनी ज्यादा लोर प्रोटेंसी में आप अगर लेते हैं तो उसका एक्षन बहुत ही अच्छे से होता है बहुत कशला की आपको प्रयोग करना है इसके साथे साथ अगर आपको कंडिशन एक्यूट है आपको सीने में दर्ध हो रहा है उर ठंडा पलशीन आपको अगर आ रहा है तो एसे में आप इजवा का प्रियोग 5-5 मिनट पे पर ले लेते है एक रथाई का पानी में पंद्रा बू तो एड़ानिस 30 की दो दो बुन को दिन में तीन से चार वार आपको प्रयोग करना है इस दवा का प्रयोग आप दो से तीन मेहने तक कर सकते हैं इस दवा का कोई भी साट इपेक्ट नहीं होता है इस मैडिसिन के बहुत अच्छे आवेजिंग रिजर्ट देखे गए हैं काफ आपको प्रयोग करें आपके लिए अच्छा होगा तो आज की वीडियो में पस इतना ही आशा करते हूं यह वीडियो आप सब्सक्राइब को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करके वैल आइकन को जरूर प्रस कर लें जिसे कि जब भी मैं इस तरह के यूश्वर वीडिय आपको मिलती रहें तो थैंक्स फोर वाचीं से यू नेक्स वीडियो